तो आज हम लोग अपने किचन में बनाएँगे आलू परवल की बड़ी ही सिंपल सी रेसिपी। ये रेसिपी बहुत सिंपल है पर बहुत ही काम की, बहुत ही यूजफुल है, क्योंकि बहुत टाइम ऐसा होता है घर में कि हमें लहसुन प्याज यूज़ नहीं करना होता है, उसके बावजूद भी हमें कुछ अच्छा ही बनाना होता है, कुछ अच्छा ही सर्व करना होता है। तो उस टाइम पे आप ये रेसिपी, ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, आपके लिए काम की।
हेलो एवरीवन, मैं नीलू स्वागत करती हूँ आप सबको अपने चैनल Nilu's Creativities में।
तो चलिए सबसे पहले हम अपनी रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम परवल कट कर लेते हैं। परवल कट करने के टाइम पे भी आपको एक बात का ध्यान, तो छोटी सी बात है बट इसका अगर आप ध्यान रखेंगे तो सब्जी बनाने में आपको बहुत ही मतलब आसानी होगा और सब्जी में आपके परवल का टेस्ट भी अच्छा आएगा। हम जब भी परवल को काटते हैं तो या तो पूरे तरीके से छील देते हैं या फिर आप ऐसे ही रहने देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, हमें परवल को इस तरह से आप ऊपर का जो एक लेयर होता है हल्का हल्का सा सिहुल के आप निकाल लें। देख सकते हैं अब ये परवल कितना क्लीन लग रहा है। तो अब हमें इसे कट करना है। मैं यहाँ पे दो हिस्सों में कट करूँगी। बीच से आप एक थोड़ा सा चीरा लगाएँ और फिर आप इसे दो पार्टीशन में अलग कर लें। इस तरह से जब आप परवल कट करते हैं ना तो परवल के अंदर तक ग्रेवी बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होता है, तो आपका परवल का टेस्ट भी अच्छा होगा और आपकी सब्ज़ी भी अच्छी बनेगी। तो हम सारे परवल को कट करके धो के ले लेते हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़े से उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं तोड़ना है, थोड़े बड़े ही टुकड़े रहने देने। और दूस
और दूसरी तरफ़ हमने Oil गर्म कर लिया है और अब हम इसमें परवल को ऐड कर देते हैं। आप परवल को ऐड करते समय ये छोटी सी बात है, बट आप अगर ध्यान रखेंगे तो आपका परवल बहुत ही अच्छा सा भुनेगा। कि हमें इसमें परवल को एक मिनट के लिए भूनने के बाद हमें इसमें हल्दी और नमक को ऐड कर देना है। आप इस टाइम पे अगर परवल में हल्दी और नमक ऐड करेंगे तो परवल बिल्कुल भी सिकुड़ेगा नहीं। परवल का जो एक अपना सॉफ्टनेस रहता है वो बिल्कुल इसमें बरकरार रहेगा। नहीं तो कितनी बार होता है परवल तो हम फ्राई कर लेते हैं बट परवल बहुत ज़्यादा सिकुड़ जाते हैं, उसमें सॉफ्टनेस नहीं रहती तो सब्ज़ी का टेस्ट थोड़ा अलग हो जाता है। तो आपको परवल को बिल्कुल भी सिकुड़ने नहीं देना है। तो ये देख सकते हैं हमारा परवल बिल्कुल फ्राई हो चुका है, बट इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। तो हमें परवल को ऐसा ही फ्राई करना है। और आप चाहें तो इस टाइम पे परवल को निकाल के आलू को अलग से फ्राई कर सकते हैं, पर मैं इसी Oil में आलू को भी ऐड कर लूँगी। दोनों को हम साथ में ही फ्राई कर लेंगे तो हमारा आलू भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और क्योंकि परवल में हमने नमक और हल्दी ऐड किया था तो हमें एक्स्ट्रा नमक हल्दी आलू में ऐड करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। छोटी-छोटी बातें होती है, अगर आप छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखेंगे तो आप बिना लहसुन प्याज की भी कोई भी सब्ज़ी आप बहुत टेस्टी बना सकते हैं। किसी को पता भी नहीं चलने वाला कि आपने सब्ज़ी में लहसुन प्याज नहीं डाला है। तो यहाँ हमारा ये मिश्रण अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो हम अब इसे बाहर निकाल लेते हैं।
और हम सेम कढ़ाई में थोड़ा सा Oil लेंगे। हमने फ्राई करने वक्त थोड़ा ज़्यादा Oil लिया था, मसाले में थोड़ा कम ही Oil की आवश्यकता है। तो हम इसमें तड़के के लिए थोड़ा सा जीरा, थोड़ा अजवाइन, थोड़ा कलौंजी को ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसके जगह पे पंचफोरन का भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने चार पीस हरी मिर्च को बिल्कुल बारीक कट करके डाला है। आप अगर हरी मिर्च यूज करना पसंद करते हैं तो आप डालें, नहीं तो इसे स्किप करके Red Chilli Powder से भी बना सकते हैं। इसके साथ ही हम यहाँ पे मसाला ऐड करेंगे। मसाले मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और हाफ चम्मच के करीब मैंने हल्दी पाउडर डाला है। मसाला डालने वक्त ये ध्यान रखना है कि आपको फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है ताकि हमारा मसाला बिल्कुल भी जले नहीं और हमारे जो मिर्ची है उसका भी कलर बिल्कुल चेंज ना हो। इसमें जो इसका एक हरापन रहता है ग्रीन, वो बरकरार रहे। मसाले को आप बिल्कुल भी जलाएं नहीं। तो हम इसे चलाते हुए बस एक मिनट के बाद बारीक चॉप किया हुआ Tomato ऐड करना है। यहाँ पे मैंने बस एक टमाटर का ही यूज किया है। इस सब्ज़ी में आप बहुत ज़्यादा टमाटर ना डालें। और टमाटर के साथ ही हम थोड़े से मसाले और डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसमें डाला है एक चम्मच नमक और साथ ही हम यहाँ डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब Red Chilli Powder, क्योंकि हमने Green Chilli भी ऐड किया है। और यहाँ पे हाफ teaspoon के करीब गरम मसाला और साथ ही हम एक चम्मच Kasuri methi को डालेंगे। इस सब्ज़ी में Kasuri methi का टेस्ट बहुत ही अच्छा सा आता है, तो आपके पास अगर अवेलेबल हो तो ज़रूर ऐड करें, नहीं हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और, और अगर आप दही खाना पसंद करते हैं तो आप इस सब्ज़ी में इस वक्त दही भी डाल सकते हैं, या फिर आप अगर पोस्तो ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो इस टाइम पे आप पोस्तो को भिगोकर पीस कर इस टाइम पे पोस्तो भी ऐड कर सकते हैं। तो आप जैसा चाहें आप वैसा सब्ज़ी बना सकते हैं। तो हमें इस मसाले को बिल्कुल लो फ्लेम पे ही अच्छे से फ्राई कर लेना है Tomato गलने तक। फिर हम इसमें आलू और परवल फ्राई किया हुआ ऐड कर लेते हैं और ऐड करने के बाद हम इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे और फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो ये अब हमारा अच्छे से भून चुका है। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप पानी का यूज किया है। मुझे इस सब्ज़ी में ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखनी है तो मैंने कम पानी का यूज़ किया है। आप अगर बिल्कुल ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ज़्यादा पानी यूज़ कर लें। तो आप इसे बिल्कुल ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाकर सर्व कर सकते हैं चावल के साथ। तो हमें इसे अब थोड़ा सा ढककर मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से गाढ़ा होने तक हमें इसे सुखा लेना है। आप जैसा ग्रेवी रखना चाहें वैसा ही आप बनाएं।
तो देख सकते हैं हमारा सब्ज़ी बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है और परवल ने अपना कलर भी चेंज नहीं किया और ये अच्छे से पक चुका है। तो हमारा सब्ज़ी अब बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। ये सब्ज़ी अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो, आपके लिए थोड़ी सी भी यूजफुल हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और बेल बटन को ज़रूर हिट कर दें ताकि मेरे आगे की रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचती रहे। तो अब हम इस सब्ज़ी को सर्व करते हैं बिल्कुल गर्मा गर्म। ये आप जिसे भी खिलाएंगे किसी को भरोसा नहीं होने वाला है कि इस सब्ज़ी में आपने लहसुन प्याज नहीं यूज किया है। तो आप भी ये सब्ज़ी अपने घर में ज़रूर बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।
एंड मुझे सपोर्ट करने के लिए Thank you so.
and.